आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महाजबीन अलमास। पहले एक अपील, देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। आपसे अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएँ। कोरोना महामारी के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें, जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ और साफ सफाई रखें और टीका लगवाएँ। कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इनके नंबर हैं शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। अब इस बुलेटिन के समाचार। सबसे पहले मुख्य समाचार। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने आरक्षण रोस्टर जल्द तैयार करने के लिए दिए निर्देश। कहा, परीक्षा परिणाम भी समय पर हो घोषित। प्रदेश में आज उच्च न्यायालय स्तर से लेकर सभी जिला और तहसील मुख्यालयों पर आयोजित की जाएगी लोक अदालत। इंदौर का MY अस्पताल को मॉडल के रूप में किया जाएगा विकसित और भोपाल सहित प्रदेश के उन्नीस जिलों में बारिश की वापसी, किसानों को राहत। अब समाचार विस्तार से। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने कहा है कि आरक्षण रोस्टर के कार्य को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाए और समय सीमा निर्धारित कर सभी कार्यों को पूर्ण किया जाए। उन्होंने कहा कि उच्च शिक्षा विभाग सभी विश्वविद्यालयों के कुलपतियों के साथ रोस्टर के संबंध में चर्चा करें। उन्होंने रोस्टर को अंतिम रूप देकर नए पदों की पूर्ति प्रक्रिया शीघ्र शुरू करने के निर्देश दिए। राज्यपाल कल राजभवन में प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा अनुपम राजन से चर्चा कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि यह भी सुनिश्चित किया जाए कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन शासकीय और निजी विश्वविद्यालयों के समस्त स्टाफ को लग जाए। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय द्वारा अकादमिक कैलेंडर के अनुसार परीक्षाओं के संचालन के साथ परीक्षा परिणामों की समयबद्धता का भी कड़ाई से पालन हो। उन्होंने कहा कि छात्रों के भविष्य के प्रति लापरवाही और उदासीनता को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। प्रदेश में आज उच्च न्यायालय स्तर से लेकर सभी जिला और तहसील मुख्यालयों पर ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। नेशनल लोक अदालत में आपराधिक, सिविल, विद्युत अधिनियम, श्रम, मोटर दुर्घटना दावा सहित विभागों के लंबित एवं प्री लिटिगेशन प्रकरणों का निराकरण किया जाएगा। धार जिले में कुल सैंतीस न्यायिक खंडपीठों का गठन किया गया है। सतना में छब्बीस खंडपीठों के जरिए मामलों को सुलझाया जाएगा। खंडवा में विद्युत, जलकर और संपत्ति कर के मामलों में छूट का लाभ दिया जाएगा। रायसेन में जिला न्यायालय सहित बरेली, गौहरगंज, बेगमगंज, गैरतगंज, सिलवानी तथा उदयपुरा में इन अदालतों का आयोजन होगा। गुना जिले में आयोजित नेशनल लोक अदालत में सुलह के लिए लगभग पाँच हजार मामले रखे जाएँगे। उधर जबलपुर जिले में तहसील न्यायालय सिहोरा तथा पाटन में भी नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। होशंगाबाद जिले में मामलों के निपटारे के लिए इकतीस खंडपीठों का गठन किया गया है। वहीं ग्वालियर में आयोजित नेशनल लोक अदालत में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मामलों की सुनवाई शुरू होगी।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि अत्याधुनिक तकनीकों का उपयोग करते हुए मध्यप्रदेश ने आपदा नियंत्रण के बेहतर इंतजाम किए हैं। उन्होंने कहा कि राज्य बाढ़, भूकंप, आग, दुर्घटना आदि सभी प्रकार की आपदाओं की हर परिस्थिति से निपटने के लिए टीम पूरी तरह तैयार है। श्री चौहान ने कहा कि इस भागीरथ प्रयास के लिए मैं गृह विभाग, होमगार्ड्स, एसडीआरएफ सहित सभी संबंधित विभागों का अभिनंदन करता हूं। मुख्यमंत्री ने कल भोपाल स्थित मंत्रालय में राज्य स्तरीय सिचुएशन रूम तथा होमगार्ड मुख्यालय पर स्थापित राज्य स्तरीय कंट्रोल एंड कमांड सेंटर का लोकार्पण किया। प्रदेश में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और वीवीपैट मशीन को सुरक्षित रखने के लिए सभी जिलों में ईवीएम व वीवीपैट वेयर हाउस बनाए जा रहे हैं। इस कड़ी में इंदौर में भी दस करोड़ रुपये से अधिक की लागत से बने वेयर हाउस का उद्घाटन प्रदेश के गृह मंत्री और इंदौर जिले के प्रभारी डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने किया। वेयर हाउस के बारे में अपर कलेक्टर और निर्वाचन शाखा के प्रभारी अभय बेडेकर ने आकाशवाणी को बताया।
ईवीएम व वीवीपैट रखने के लिए वेयरहाउस बनाया गया है। इसकी लागत 10.42 करोड़ रुपए है। ग्राउंड फ्लोर पर कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट और वीवीपैट मशीनों को रखने के लिए अलग अलग तीन हॉल बनाए गए हैं। प्रत्येक हॉल में मशीनों की 5000 यूनिट रखी जा सकती है। इतनी ही क्षमता के तीन हॉल पहली मंजिल पर भी बने हैं। इस तरह इस भवन में कुल दस दस हजार कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट व वीवीपैट मशीनों को रखने की क्षमता है। यहाँ पर कंट्रोल रूम भी बनाया गया है। सुरक्षा की दृष्टि से मेन गेट पर गार्ड रूम भी बनाया गया है। उनतीस सीसीटीवी कैमरे और 40 अग्निशामक यंत्र भी लगाए गए हैं। वेयरहाउस बन जाने के बाद अब ईवीएम की फर्स्ट लेवल चेकिंग, जिसे एफएलसी कहते हैं, वो भी यहीं पर हो सकेगी।
मध्यप्रदेश में जल जीवन मिशन में अब तक उनतालीस लाख एक हजार एक सौ इक्यासी घरेलू नल कनेक्शन दिए जा चुके हैं। राज्य में समूची ग्रामीण आबादी के लिए एक करोड़ तीन लाख नल कनेक्शन दिए जाने का लक्ष्य रखा गया है। प्रदेश में आईएमआईएस पोर्टल पर दर्ज करीब पंचानवे हजार शालाओं और छियासठ हजार से अधिक आंगनबाड़ियों में भी स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाने के लिए नल कनेक्शन दिए जाने का कार्य प्रगति में है। वहीं अब तक स्कूल तथा आंगनबाड़ियों में छब्बीस हजार से अधिक नल कनेक्शन दिए जा चुके हैं। कोविड नाइन्टीन के कारण समूचे विश्व की तरह प्रदेश भी प्रभावित हुआ। हालांकि कोरोना संक्रमण की स्थिति सामान्य होते ही जल जीवन मिशन के कार्यों को आगे बढ़ाया जा रहा है। प्रदेश के दो हजार नौ सौ पिचासी ग्रामों की शत प्रतिशत आबादी को नल कनेक्शन से पानी उपलब्ध करवाने की व्यवस्था की जा चुकी है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। इंदौर जिले के प्रभारी और प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि इंदौर के महाराजा यशवंतराव अस्पताल को मॉडल अस्पताल बनाया जाएगा और बाणगंगा के शासकीय अस्पताल में बिस्तरों की संख्या तीस से बढ़ाकर सौ की जाएगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कोरोना अब नियंत्रण में है। हमारा प्रदेश में प्रतिदिन सत्तर हजार और इंदौर जिले में दस हजार टेस्ट का लक्ष्य रखा गया है। समीक्षा बैठक में उन्होंने जिला और राज्य स्तरीय शासकीय समितियों का एक माह में गठन और कोरोना से मृत शासकीय कर्मियों के पात्र आश्रितों को एक महीने के भीतर अनुकंपा नियुक्ति देने की बात कही। कलेक्टर मनीष सिंह ने बताया कि बच्चों और गर्भवती महिलाओं के इलाज के लिए पंद्रह सौ बेड के विशेष इंतजाम किए जा रहे हैं। वहीं कोरोना के दूसरे चरण में जहां ऑक्सीजन युक्त और आईसीयू बेड्स की संख्या सात हजार छह सौ पचास थी, उसे बढ़ाकर दस हजार दो सौ पचास किया गया है। टीकाकरण महाअभियान के तहत आज राज्य के सत्ताईस जिलों में कोविड टीकाकरण महाअभियान चलाया जाएगा। शेष जिलों में कोविड टीकाकरण के लिए कोल्ड चैन का रखरखाव कार्य किया जाएगा। वहीं इस अभियान के दौरान आज छह लाख से अधिक लोगों को टीके लगाए गए। राज्य में तीन हजार तीन सौ नवासी केन्द्रों पर टीकाकरण किया जा रहा है। सतना से हमारे संवाददाता ने बताया कि शहर में आज इक्कीस केन्द्रों पर कोविड वैक्सीनेशन किया जाएगा। उधर खंडवा में आज टीकाकरण नहीं होगा। प्रदेश में करीब बीस दिन बाद मानसून फिर सक्रिय हो गया है। भोपाल सहित उन्नीस जिलों में कल से रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम केंद्र के अनुसार अगले तीन से चार दिन सभी जिलों में तेज बारिश के आसार हैं। फिलहाल करीब आधे जिलों में सामान्य से कम बारिश हुई है, जिससे फसलों के खराब होने का खतरा बढ़ गया था। हालांकि बारिश से किसानों को राहत मिली है। भारत और श्रीलंका के बीच होने वाली एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला पहले से निर्धारित तारीख तेरह जुलाई से शुरू नहीं होगी। श्रीलंका टीम के बल्लेबाजी कोच ग्रांट फ्लावर और डेटा एनालिस्ट जीटी निरेशन को कोविड पॉजिटिव पाए गए। इसके बाद भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड और क्रिकेट श्रीलंका ने इसे कुछ दिनों के लिए स्थगित करने का फैसला किया। माना जा रहा है कि यह सीरीज अब सत्रह जुलाई से शुरू हो सकती है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री बृजेन्द्र सिंह यादव आज शाजापुर में विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होंगे। गुना जिले में आरटीआई के तहत किए गए आवेदनों का सत्यापन जन शिक्षा केंद्र पर कराने की आज अंतिम तिथि है। जबलपुर जिले के सिहोरा विकासखंड की धरमपुरा पंचायत शत प्रतिशत टीकाकरण कराने वाली पंचायत बन गई है। राज्य सूचना आयोग ने सतना जिले के रामपुर बलेगान में पदस्थ प्रभारी तहसीलदार को पच्चीस हजार रूपये जुर्माने के नोटिस जारी किया है। शहडोल सांसद हिमाद्री सिंह ने कल अनूपपुर जिले के गौरेला में पहुंच मार्ग का निरीक्षण किया। सतना सांसद गणेश सिंह ने कल लगरगवा रेलवे स्टेशन पर नवनिर्मित फुट ओवरब्रिज का लोकार्पण किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने आरक्षण रोस्टर जल्द तैयार करने के दिए निर्देश, कहा परीक्षा परिणाम भी समय पर हों घोषित। प्रदेश में आज उच्च न्यायालय के स्तर से लेकर सभी जिला और तहसील मुख्यालयों पर आयोजित की जाएगी लोक अदालत। इंदौर का MY अस्पताल को मॉडल के रूप में किया जाएगा विकसित और भोपाल सहित प्रदेश के उन्नीस जिलों में बारिश की वापसी और किसानों को राहत। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।